नमस्कार, welcome. Run Tantra देख रहे हैं आप, मैं हूं raunak. दोस्तों, उत्सव का टाइम है। पहली बार बैज़बॉल को भारतीय क्रिकेट टीम ने हराया है और अब जाकर हमारी जान में जान आई है, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की पॉइंट्स टेबल में हम वापस से दूसरे नंबर पर आ गए हैं। लगातार दो बार फाइनल खेलने के बाद अब की बार जब हम अफ्रीका और फिर इंग्लैंड से हारे तो मुझे लग रहा था कि पत्ता कट जाएगा, लेकिन अभी बिल्कुल पूनम पांडे जैसा फील हो रहा है। मतलब दोबारा जिंदा होने वाली फीलिंग आ गई है। इंग्लैंड वालों ने तीसरे दिन का खेल खत्म होने के बाद कहा था कि वो 60-70 ओवर में मैच खत्म कर देंगे और देखिए 70 ओवर में ऑल आउट हो गए। प्रॉमिस करो तो ऐसा करो वरना ना करो। विशाखापट्टनम टेस्ट हमारे लिए काफी स्पेशल रहा। इस टेस्ट की कुछ हाईलाइट इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो मैंने ऑब्जर्व किए हैं। अगर आप भी इनमें से किसी से रिलेट करते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। ठीक है, शुरू करते हैं हाईलाइट नंबर वन। इंग्लैंड बहुत ही खतरनाक टीम है, वरना आप सोचो इंडिया में टेस्ट मैच खेलो, इंडिया के खिलाफ 400 रन का टारगेट और फिर भी हमारी पतलून ढीली रहे हैं कि कहीं सामने वाली टीम बना न दे। इंडियन क्रिकेट फैंस को पहली बार यह महसूस हुआ है कि कोई टीम घर पर आकर टक्कर दे रही है और इस मामले में मैं कोच ब्रैंडन मैकुलम की भर भर के तारीफ करना चाहूंगा। क्या एटीट्यूड भरा है भैया इन्होंने टीम में। बैज़बॉल से जबरदस्ती तेज खेलने का नाम नहीं है, उस एटीट्यूड का नाम है जो कभी हार नहीं मानता। तीसरे दिन का खेल खत्म होने के बाद जब जेम्स एंडरसन ने कहा था कि 600 रन भी अगर टीम इंडिया ने टारगेट दिया तो भी चेस करने की कोशिश करेंगे, तो वो गलत नहीं कह रहे थे। ये इंग्लैंड की टीम टेस्ट क्रिकेट को मजेदार बना रही है। इंग्लैंड के पास 400 रन बनाने के लिए 180 ओवर पड़े थे, यानी अगर ढाई की रन रेट से भी खेलते तो भी टारगेट बना लेते, लेकिन उन्होंने पांच के रन रेट से ही खेलना चुना। दो टेस्ट मैचों में यह बात बहुत क्लियर हो गई कि ये क्रिकेट इतिहास की best India versus England test series होने जा रही है। अब बढ़ते हैं हाईलाइट नंबर दो की तरफ। रोहित शर्मा। चौथे दिन के खेल में रोहित शर्मा की डिफेंसिव कप्तानी को केविन पीटरसन ने जमकर लताड़ा, लेकिन हम यहां पर रोहित शर्मा कप्तान की बात नहीं कर रहे, हम यहां बात करना चाहते हैं रोहित शर्मा बल्लेबाज की। आपने अभी तक मीडिया में श्रेयस अय्यर और गिल की खराब फॉर्म के बारे में बहुत आर्टिकल पढ़ लिए होंगे और देख भी लिए होंगे, लेकिन क्या आपने रोहित शर्मा की बल्लेबाजी फॉर्म पर अभी तक कोई हल्ला देखा? हेलो, अफगानिस्तान के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी वाली पारी हटा दी जाए तो मुझे तो बहुत टाइम से रोहित शर्मा की कोई लंबी पारी याद ही नहीं है। वनडे वर्ल्ड कप में तो हमने खुद रोहित शर्मा के कम स्कोर को डिफेंड किया है, क्योंकि वहां पर रोहित शर्मा सेल्फलेस होकर खेल रहे थे और टीम को तेज शुरुआत दे रहे थे। अगर यही अप्रोच उन्होंने टी ट्वेंटी में भी अपनाई तो भैया हम वहां पर भी उनको डिफेंड करेंगे, क्योंकि टीम की जरूरत है तेज शुरुआत। लेकिन टेस्ट मैच में तो हमें तेज शुरुआत नहीं चाहिए। हेलो, तो फिर रोहित शर्मा का बड़ा स्कोर क्यों नहीं आ रहा? पहले भी कहा था, एक बार फिर से कहूंगा कि जो स्कोर रोहित शर्मा के पिछले छह महीनों में है, अगर विराट कोहली के होते तो पूरा मीडिया पगला गया होता। उम्मीद करता हूं रोहित राजकोट टेस्ट में वापसी करेंगे। रोहित शर्मा के फैंस कमेंट सेक्शन में हल्ला बोल दो। और रोहित शर्मा तो वापसी कर भी लेंगे क्योंकि हमें पता है टैलेंटेड है। लेकिन इस वीडियो की हाईलाइट नंबर तीन और हमारे देश के विकेट कीपर श्रीकर भरत कब रन बनाएंगे भैया? उनको देखकर तो मेरा भगवान पर भरोसा और ज्यादा अटल हो गया है। यही लगता है कि जिन भगवान जी ने भरत भाई को डेढ़ अरब की आबादी वाले देश में विकेट कीपर बना दिया, उन्होंने मेरे लिए भी कुछ ना कुछ सोचकर रखा ही होगा। <laughs>
सही पकड़े हैं।
भरत भाई को किसी ने बोला कि वो विकेट कीपर है तो उनको लगा कि रन नहीं बनाने, मतलब उनकी बल्लेबाजी से ज्यादा भरोसा तो मुझे अक्षर पटेल, अश्विन, यहां तक कि बुमराह की बैटिंग पर होता है। दिक्कत यह है कि उनका कोई रिप्लेसमेंट नजर भी नहीं आ रहा, क्योंकि कल मैच के बाद जब राहुल द्रविड़ से पूछा गया कि क्या ईशान किशन बाकी के बचे तीन टेस्ट मैचों के लिए वापसी करेंगे, तो द्रविड़ का जवाब था कि उसके लिए उनको क्रिकेट दोबारा खेलना शुरू करना पड़ेगा। आपको याद दिला दें कि दक्षिण अफ्रीका दौरे से ईशान किशन ने छुट्टी ली थी मेंटल हेल्थ का रीजन बताकर और मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार फिर वो दुबई में पारी कर रहे थे, पारी, जिसकी वजह से बीसीसीआई नाराज हो गया। लेकिन बीसीसीआई के अधिकारियों से मैं कहना चाहूंगा कि अगर नवीन उल हक और कोहली का पैचअप हो सकता है तो आप लोग तो तुरंत से पहले ईशान किशन से पैचअप कर लो, क्योंकि हमें चाहिए कि विकेट कीपर कीपिंग के अलावा थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर ले भैया। खैर हाईलाइट्स और भी हैं, लेकिन अगली वीडियो में बताएंगे, क्योंकि दस दिन की छुट्टी है अगले टेस्ट मैच से पहले तसल्ली से वीडियो बनाते जाएंगे। लेकिन कल वीडियो रहेगा अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप पर, क्योंकि आज हमारे लड़के साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेमीफाइनल खेलेंगे। अगर हम ये सेमीफाइनल जीत जाते हैं तो फाइनल में हमारा मुकाबला ऑस्ट्रेलिया या पाकिस्तान से होगा। तो भैया अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप की अपडेट लेकर मैं मिलूंगा आपसे कल सुबह। वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, Facebook पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना। Thank you for watching, कल मिलते हैं, जय हिंद।